प्रेशात्रो आज हम जो है सास्री सेकिंडियर के दुती पत्र में निर्धारित जो पाठे क्रम हैं उनकी पुस्तकों में से माथुरी पंचलक्षणी पुस्तक के दुती चैप्टर को अध्यन करेंगे अध्याहम भवताम पुरता हा माथुरी पंचलक्षणी आहा दुती अध्यायस्य अध्यापनम कारेश्यामी पश्यन्तो हो भवन्ता हा नियायसास्त्रम का आनवीक्ष की विद्या का अश्यको अरथ इत्यस्मिन विशे बयंपढिश्यामा नियायसास्त्र क्या है इसका लक्षण जो है संस्कत में नियायसास्त्र के ग्रंतों में दिया है प्रमारई अर्थ परिक्षणम नियाया अर्थार प्रमानों के द्वारा जो क्लिष्ट सब्द हैं क्लिष्ट ग्रंतियां हैं उनके अर्थ को शम्मित रूप से प्रतिपादित करें आर्थार ये क्लिष्टाह सब्दाह संति तेशाम आर्थम शम्म्यकरवूपेणह क्रतपादियंति तस्य आर्थम चा बोधयंति ये नियायसास्त्र का कार्य है तत नियायसास्त्र मुझ्यते प्रमाणई आर्थ परिक्षणम याया ऐसे नहीं मन से अर्थ प्रतिपादित कर दिया ऐसा नहीं इताह पूर्वम ओक्तम लक्षणे प्रमाणई आर्थ परिक्षणम आर्थ आर्थ चा प्रमाणों के द्वारा पर एक्जामवल शप्रमाण जो नियायसास्त्र आप देखते हैं कोई डिसीजन होता है लोग के अंदर बिना प्रमाण के डिसीजन नहीं होता और वह डिसीजन जो वह सर्व माणने होता है यही नियाय विद्या है प्राचीन काल में भी यह नैसरगिक नियाय है तो प्रमाणों के द्वारा जो अर्थ का परिक्षण करें और परिक्षण करने के उपरांद तदनंतरम तस्या अर्थस्या बोधो भवती सह नियाय सास्त्रा उच्यते तत नियाय सास्त्रम तस्या अपरनाम कोटिल्येना सोइस्पस्टम तस्या अपरनाम आनवीक्ष की विद्या का कोटिल्यम होदेना सोइस्पस्टम उक्तम तदीपह सर्व विद्यानाम उपाय सर्व करमनाम आशय सर्व धर्मानाम स्यम्मान विक्ष की मता अर्थाच अर्थुवयम बर्तदे प्रदीपह यथा अंधकार होवतीन तत्र एकम प्रदीपम प्रच्च्वाल्या तत्र इस्थापयंतु तरही तस्मिनी स्थले अंधकार स्याह बिनासु भवती अर्थाच प्रकाश भवती तथाईव सास्त्रे स्वपी शर्व विद्यासु व्याकरण सास्त्रे धर्म शास्त्रे बेदांत दर्शने बेदे शु यत्रकुत्रापी सर्व विद्यासु यदि कश्चित ग्रिंती वर्तते तस्य स्वस्टी करणं नववती तस्य अर्थस्य स्वस्टी करणं नववती तस्य विशयस्य प्रतिपादनं सम्निक रूपेण नाड छती तस्य उपायह तस्य इस्वस्ट रूपेण नहा अर्थस्य बोदो हो आनवेक्षिकी विद्याद्वारा भवती अर्थाच्य सर्वकर्मनाम सर्वविद्यानाम सर्वकर्मनाम आश्रयह सर्वधर्मानाम चहा आश्रयह यत्र कुत्रापी धर्मेशु विवादह समुत्पन्ना भवती तत्र तस्मिन अर्थेपी न्याय सास्त्रस्य आवशक्ता भवती आदये वह आनिवीक्षिकी विद्याया अचित्यम बर्थती आनिवीक्षिकी विद्याद्वा शर्वधर्मानाम शर्वविद्यानाम शर्वकर्मनाम्च प्रदीपबत प्रकासक अस्ति अर्थाच्च शर्वकर्मनाम शर्ववपायानाम शर्वधर्मानाम्च आश्रयोस्ति आनिवीक्षिकी संदरवे वा नियाय सास्त्रस्य संबंधे शर्ववे विद्वान सह स्वीकुर्वंते नियाय सास्त्रस्य वा आनिवीक्षिकी विद्यायामतम अक्षन सह सत्यम वस्ति इति शिद्धं ववती यत्र आनिवीक्षिकी विद्या वा नियाय सास्त्रस्य विद्या प्रकाशकह अस्ति नास्तिकस्षित विप्रतिपक्ति आनिवीक्षिकी शब्दस्य कोवर्थ अत्रप्रश्णम समुदेती चात्रों सुनिये यहां दो नम्मर का छोटा लगू प्रश्णा आता है उसका आनिवीक्षिकी विद्याया कोवर्थ तो आप इसको सुनिये देखिए आपको पहले हिंदी में सुनाता हूं के किलिष्ट भासा है आनिवीक्षिकी विद्याका अर्थ है प्रत्यक्षद्रश्ट्र शास्त्रों तर्चों पिशें हैं उनके तक शरूब को स्पस्ट करना इस विद्या का नाम ही न्याय विद्या है न्याय सास्त्र है अनुमान सास्त्र है इसको महर से बापसाय ने न्याय सास्त्र के भास्ति में शम्य करूपर से प्रत्यपादित किया है अब आप इसको संस्क्रत में सुनिए आनिविक्षिकी विद्या को शुरुयत आम संस्कत भाचायां प्रत्यक्षाद गमास्त अनुमानं सान विक्षा प्रत्यक्षा गमाभ्या मेच्षित अस्यान विक्षनमन विक्षा तया क्रवर्तत इत्यान विक्षिकी न्याय विद्या न्याय सास्त्रम यत उनर अनुमानं प्रत्यक्षागम विरुद् नियाय व्हाश शुखित आनेवेक्ष के विध्य उच्यते ृ शुको आनेवेक्ष के विध्य आ कहा गया it नियाय क्या है नियाय सद्ध'sिकुर्ध अश्विन विशहेकी मया इतrese पूर्वं लक्षणंप्रधत्तम प्रमाणई आर्थ परिक्षणम नियाय जो प्रमाणव के द्वारा आर्थ का परिक्षण करे उसको हम नियाय केटे हैं। पंचावयवा प्रतिज्यादया समुहम पेक्षावयवा उज्यन्ते तेशु प्रमाण समवाया आगम प्रतिज्या हेतु रनवानं उदारणं प्रत्यक्षं उपनयनं उपमानं सरवेशं मेकार्थ समवाये सामर्थ प्रदर्शनं निगमनं इते। शोयम परमोहो नियाय इते एतेना बाद जल्प वितंडा प्रभर्त अंते ना तो अन्येती तदास्त्रयाचा तत्त विवस्था इत नियाय सूत्र वहास्ये प्रमशूत्रे उत्तम नियाय सास्त्र से कति भेदा नियाय सास्त्र के कितने भेदे हैं तो नियाय सास्त्र स्या वा नियाय सास्त्रम दुविधं वैदिकं अवैदिकं जप दो नम्मर के प्रिष्ण है बस नियाय सास्त्र के कितने भेदे हैं नियाय सास्त्रम दुविधं बैदिकम अवैदिकम अनन्तरम गौतमी न्याय का तो गौतमी न्याय क्या है तो हिंदी में सुनिये गौतमी न्याय जो है सभी न्याय सास्त्रों में गौतमी न्याय सास्त्र सर्वमूर्धन इस्तान प्राप्त करता है इसकी सेली जो है न्यायिव सेली है साध्यता अवक्षिदका अवक्षिन्न तद्धर्मा अवक्षिन्न ये इसकी सेली है साधारण सेली नहीं है अत्यंत की लिष्ट सेली है और न्याय सास्त्र की जो उबैदिक धाराएं है उनको भी दो धाराओं में विभाजित किया है प्रमेय प्रधान और प्रमाण प्रधा जहां प्रमेयों का प्रतिपादन किया जाता है तत्र प्रमेया नाम प्राधान्यम्बवती उसको प्रमेया प्राधान्यम्बवती यत्र प्रमानाम प्राधान्यम्बवती तत्र प्रमान प्राधान्यम्बवती तत्र प्रमान प्राधान्यम्बवती महर सी गौतम है ना उक्तम गौतम से पूर्व जो है गंगेश उपाध्या जी ने भी ऐसा ही कहा है गंगेश जी जो है नियाय सास्त के मुर्धन विद्वानों में माने जाते हैं गंगेश उपाध्या जी की तत्त चिंतामनी व्यक्ष्या बहुत सुप्रशिद्ध है अब यहां आपको बताते हैं देखिए कि जो आनविक्षी की विद्वानों है वा नियाय सास्त्र है वह है कितने प्रमानों को स्विकार करता है नियाय सास्त्रे कदे प्रमाना ने ये भी दो नम्मर का प्रश्ण है छोटा छोटा तो नियाय सास्ते चत्त्वारब प्रमानाने प्रत्यक्ष प्रमानं प्रथमा दुतिया अनुमानं त्रतिया उपमानं चतुर्था सब्द प्रमानस्च अर्धार त्रत्यक्ष अनुमान और उपमान और शब्द चत्वारब प्रमानाने नियाय सास्त्रे संदी इते अब प्रत्यक्षम किम अर्थाच प्रत्यक्ष किम उच्यते तो याय सास्त में प्रत्यक्ष प्रमान का लक्षन दिया है इंद्रियार्थ सन्यकर्षजन्नम गिंग्यानम प्रत्यक्षम इसको तरक्षंग्रे भी स्विकार करता है इसको नियाय सिध्धांत मुक्तावली भी स्विकार करती है और इसको अन्य नियाय सास्त गेंग्यंत जो है वो भी स्विकार करते हैं प्रत्यक्ष सब्दस सिपोगा रहा था पश्यन्त वात्रालिखितम बरतते प्रति दिशयम प्रति गतम अक्षम इंद्रियम प्रत्यक्षम सब्दम आर्था अच्छा प्रत्यक्ष सब्द के ये वित्पत्ती है कि प्रति विशयम प्रति गतम अक्षम इंद्रियम प्रत्यक्षम दिशय सन्निक्रस्टम इंद्रियम वेवा प्रत्यक्षम प्रत्यक्षम और था इंद्रियों से जो सन्यक्रस्ट ज्यान है उसी ज्यान को प्रत्यक्ष रूप से गहन करना है प्रत्यक्ष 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 प्रत्यक् शेंद्री आए हैं प्रत्यक्ष प्रमान के अधीन, जिनके द्वारा प्रत्यक्ष प्रमान स्य सिध्धिर भवती, प्रत्यक्ष प्रमान की सिध्धी होती है, ग्राण आचानती किस से सुंगा जाता है, दुर्गंद है या सुगंद है इसके लिए हम इस नासिका का प्रयोग करते हैं तो सरप्रतम प्रजच प्रमान की सहय की इंद्रिया जो कहलाई घ्रान नासिका दुती है रसना अर्था जीवा यह जीव है इस जीवा पर देखिए रस डालते ही नमक रखते ही प्रतक्ष प्रमान से आप पता देंगे कि यह लवण युक्त बस्तू है हरी मिर्च नीजिए हरी मिर्च को ले करके आप जीव पर डालिए त्रंत उसका रस जो है कड़वी है तीखी है चरपड़ी है कैसी है प्रतक्ष रूप से उपस्तित हो जाएगा प्रतक्ष रूप से देख सकते हैं यह प्रतक्ष प्रमान हैं अंध्य व्यक्ति को चाक्ष शहीन व्यक्ति को इसका पता नहीं चल पाएगा और कहते हैं त्वक यह उपलियां देखिए बिजली के प्लक में आप जैसे उपलियां देंगे आपको करेंट लगेगा त्रंत आपको प्रतक्ष रूप से पता चल जाएगा कि यहां बिद्दुत है आत्रा तक्षरूपेणा ज्ञानम भवती अस्मिन भागे है बिद्दुत प्रभावोस्ते ये त्वक इस बात का बोध कराती हैं क्यान कराती हैं श्रोत्र में दोनों कान हैं ये देखिए हमारे जो प्रमान हैं प्रतक्ष अन्मान उप्रमान और सब्दुत प्रमान में जो है श्रोत्र का उदारन हैं सब्द गुडम कमाकाशं आकाश में जब सब्द होता है बादल जब गरजते हैं तो आपके कानों में सुनाई देटा है ये प्रतक्ष इस बात का गोध होता है कि आकाश में बादल गरज रहे हैं मेगा गरजनते वा बीन बादनम भवते जब बीन बजता है तो उसकी मधुर्भनी जो है कानों में सुनाई देती है तो श्रोत्र जो है वो भी पांच में इंद्री है तदन अंतरम मन है उसके बाद में मन है तो इंद्रियों के सन्निकर से इंद्रियों के सन्निकर से ये प्रत्यक्ष ज्यान होते हैं जिसमें हम देखते हैं अनुभूत करते हैं कि प्रत्यक्ष इंद्री जो है अपने अपने विशे से सन्निकर स्ट हो करके उसका प्रत्यक्ष रूप से अनुभव हमको प्रदान करती है ये प्रत्यक्ष ब्रमान का उधारन है मैंने आपको बता दिया है वही वस्तु इसमें दी है देखिए हिंदी में आप इसको समझ लेंगे गरान का विशे है गंद दुरगंद है या सुगंद है रसना का विशे है रस गत विशे बस तूनाम होगा चक्छू का विशे है आखों का रूप गत शरूप बताना ये काला है पीला है पीत बरन है क्या जाती है कहां से इस द्रभी का उदगम हुआ है ये आलू है मिर्ची है कमाटर है कौन सा द्रभी है ये सब विशे किसका है चक्छू का है आखों का है त्वक्का विशे है इस पर्ष करने से ये बायू ठंडी है ये बायू गरम है ये अगनी गरम है ये जन ठंडा है ये सब जो है सन्निकर्ष से ज्ञान की अनुभूती है शुरूत्र का विशे है सब्द सब्दगत जाती इन सब का ज्यान कराना मन का विशे है आत्मा जीवात्मा गोन गुद्धी सुख्दु इच्छा द्वैस वैत्न इन सब का ज्यान कराना ये मन का काम है आप देखिया आपके समुख ये हरी मिर्च हैं और इधर आप जो देख रहे हैं क्या वस्तू है खाने की वस्तू आप देखते होंगे गुजिया रखी हुए हुई है रसना के उपर अगर मिर्ची रख दी जाए तो इसके स्वाद Woah ये प्रकट कर देगी और इधर जो है गुजिया के तोड़कर कर खाओगे तो इसके मिठास को ये प्रकट कर देगी आर्धार रसना के द्वारा दोनों प्रतार के रसों की अनुभूती होती है ये प्रतक्ष प्रमान के द्वारा शिद्ध होती है कि आगे प्रतक्ष अनुभव क्या है कहते हैं कि संयोग प्रतेक मन का प्रतेक आत्मा के साथ सम्मंद होता है आत्मा व्यापक है संयोग मन का प्रतेक्षी करन करता है आत्म गुणों का प्रतेक्ष होना आत्मा के द्वारा ही निर्धारित किया जाता है लेकिन प्रमात्मा का बोध उसके द्वारा नहीं होता प्रतेक्ष जो वनुभव है वो छे प्रकार से छे इंद्रियों के द्वारा में नहीं आपको बतलाया और इससे विशिष्ट ग्यान भी कुत्पन होता है आगे प्रतेक्ष के बाद में है अनुमान प्रमान अनुमान प्रमान का अर्थ क्या है लक्षन क्या है अनुमीय या ते अनुमानम जो अनुमान से ज्ञान प्राप्त हो व्याथ्ति विशिष्ट पक्ष धर्मता ज्ञानम अनुमानम व्याथ्ति जो होती है वो अनुमान प्रमान के द्वारा ही सिद्ध होती है पहले अनुमान दगाया जाता है, जैसे परवतों कोन्य व्याप्य धूमा मान, यह यह कहा है, परवत जो अगनी से व्याप्त है और धूमे बाला है, इसका व्यापारिक अर्थ क्या है? तजन्यत्वे सत्य तजन्यत्वं अर्था जो जिससे होता है जो जिसका जन्य जनक होता है वैं उसके कारी की उत्पत्ती में व्यापार होता है जैसे घट है घट में कपार इत्यादी क्रिया की जाती है दंडी इत्यादी होता है वो उसका व्यापार होता है आगे देखिए अनुमान के भी भेद होते हैं विस्षिस रूप से आगे पढ़ेंगे अनुमान के भेद जो हैं तील प्रकार के हैं पूर्वत सेश्वत और सामान्यतू द्रश्ट इनकों तरक्संग्रे में आगे विस्तार से पढ़ेंगे आप देखिए अनुमान प्रमान यहां हो गया उपमान प्रमान और सब्त प्रमान दो प्रमान और सेश्टे उपमिती करणम उपमानम यथा गावस तथा गवय यह इसका उडारन है जैसी गाय होगी वैसा बचड़ा होगा उपमान के द्वारा यह सिद्ध किया जाता चतुर्त प्रमान जो है नियाय सास्त्र में है सद्ध प्रमानम सब्द प्रमान का अलक्षण है सब्द गुणक कमाकाशं ये तरफ संग्रे में दिया है तो सब्द प्रमान जो है क्या है आकाश का बताया मैंने आपको बादल गरश्ते हैं मेघा गरजन्ति तदनंतरम ज्ञानम भवते मेघा गरजन्ति बादल गरज रहें ऐसे आमको बोध होता है अस्वाधावंति गोडे तोड रहें कैसे बोध होता है तुमों उनके सब्द से अतात यदाह अस्वाधावंति तदा तेशाम पादानाम भने बबती जब गोडे तो रहते हैं तो उनके खुरों की आवाद खुर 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 आती है तो ये बोध होता है कि अस्वाधावंति इसी प्रकार से अनेकावी उदार हैं जो कि सब्द प्रमान के द्वारा शिद्द होते हैं जैसे भोडे बोलते हैं तो भोडे जब ही नहीं नहीं आते हैं तो उसकी आवाज आती है आवाज आती है तो शब्द प्रमाने नहीं की शिद्धम भवती अस्वाधावंति अस्वाबदंति इत्यादय तो शब्द गुनक कमाकाशं अर्दाच्य आनिरीक्षिगी विद्यायांबा नियाई सासे चत्व प्रमानाने भवंती चत्वार प्रमान चों है चार प्रमान है चारों प्रमानों की द्वारा अनेक प्रकार की सिद्धी होती है और इन चार प्रमानों को प्राई सा सरवे है नई आएका सरवे पिद्वान साह स्वीकुर्वनति केचिट